कैफे पर पुलिस ने चापे मारी की है कैफे में पार्टी करते हुए यूवक युपतिया बता दें आपको मौके पर 11 लड़के और 8 लड़किया मिली है मामला दर्ज कर पुलिस अब जांच में जुटी हुई है ये बड़ी खबर है कैफे से जहांपर 2 कैफे पर पुलिस ने चापे मारी की है और इस कैफे में बता दें आपको कैई सारे यूवक और युपतिया पार्टी करने के लिए पहुँचे हुए थे और मौके से पुलिस ने 11 लड़के और 8 लड़किया गिरफतार करी है मामरा दर्ज भी किया गया है और पुलिस जांच में जुटी हुई है तो दो कैफे ये बताए जा रहे है कैफे में जहांपर पुलिस ने पहुंच कर छापे मारी की है और छापे मारी के बाद बता दे पुलिस के तरफ से जानकारी मिली है कि इस कैफे में 11 लड़के और 8 लड़के मिली है लेकिन अब पूरी जो जानकारी है उसको जुटाने में और साथे जांच करने में पुलिस जुटी हुई है तो कैथल के ये दो कैफे हैं और इनी कैफों में पार्टी करने के लिए यूवक और युफ्तिया पहुची हुई थी तो कैफे में पार्टी करने के लिए यूवक युफ्तिया आए दरसल पुलिस को इंपुट्स मिल रहे थे जिसके बाद ही पुलिस ने ये रेट मारी है इन कैफों के उपर ये दो कैफी बताये जा रहे हैं और ये दस्वीरे देखिए इन युवक और युफ्तियों को हिरासत में लेकर पुलिस थाने लेकर आया गया है और अब इनके खिलाफ जाच की जा रही है तो देखें जो महिल पुलिस कर्मी है वो इन युफ्तियों को पने साथ लेकर पुलिस की जीप में बठाकर ठाने ले गए है इस ख़बर पर और जानकारी हमने के विरेंद्र पुरिस एव रेंद्र खबर है कि कैथल के दो कैफे और वहाँ पर पुलिस ने रेट मारी पुलिस को किस तरह के आटरो ही पिली से वहाँ पार हैं और जाते हैं। इसी अधार पर पुलिश ने दो कहते हैं। और वहां पर ग्यारा लड़के और आठ लड़कियों को इंट हाने ले जाया गया और उनके जो प्रजन है उनको पुला गुलाया गया है फिलाल वहां पर जब रेड मारी गई तो अज़ाड़क पर जो लोगों की भीड है वो इकठा हो गयी उतके बाद पुलिश को हल्का प लेकर ठाने ले जाकर उनके प्रइसनों को बिलाया गया साथी विरिंद डिजो कैफी बता है उनका संचालन कपसे हो रहा था इनके जो मालिक है क्या वो गृफतार कि के गए फिल्हाल पुलिस जो है इन्वेस्टिगेशन कर रही है ये पूरे मामले की और लड़कों को हिरासत में लेके उनके परिजनों को गुलाए गया है